आज हम इस वीडियो में क्षत्रिय मराठों के 96 क्षत्रिय कुलों में से पहले अहीराफ कुल की जानकारी लेंगे, जिसमें इस कुल का वंश, गोत्र, देवक और इस अहीराफ कुल में आने वाले उप कुलों के बारे में जानकारी बताएंगे. लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए दोस्तों हम जो जानकारी लेंगे वह रामकृष्ण कदम लिखित ग्रंथ मराठा 96 कुल से लेने वाले हैं मराठों के 96 शत्रिय कुलों में प्रथम कुल है अहिर्राव कुल को कुछ इतिहासकार राष्ट्रकूट वंश की शाखा मानते हैं तो कुछ इतिहासकार अभिर राजवंश की शाखा मानते हैं इस अहिर्राव कुल में अनेक उपकुल है, उपकुल का मतलब होता है, इस अहिर्राव कुल से निकले हुए अनेक उपनाम यानी सरने किसी भी कुल के लोग जब विविध प्रदेशों में जाते हैं तो उस प्रदेश के नाम पर यानि गाउं के नाम पर उनका उपनाम या सरनेम हो जाता है या कभी कभी किसी भी कुल के व्यक्ति को अगर उसने कोई पराक्रम किया हो तो कोई सम्मान जनक उपाधी दी जाती है तो वही उपाधी उसका उपनाम यानी सरनेम हो जाता है तो ऐसे उपनाम या सरनेम को उसके मुख्य कुल का उपकुल कहा जाता है और अहीर रावकुल के जो उपकुल है वह आप वीडियो में देख सकते हैं जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें जै भवानी जै शिवराय जै महाराश्ट्र जै हिंदूराश्ट्र